नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं NEWSONE11। एक दुखद खबर आप तक लेकर आया हूं। जी हां, एक महिला नेत्री जिन्होंने राजधानी दिल्ली की कमान संभाली और तीन बार तक मुख्यमंत्री रही। मैं बात कर रहा हूं Sheila Dixit का, दीक्षित के बारे में, और आज उनका निधन हो गया है। दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री Sheila Dixit के निधन की खबर आ रही है और बताया ही जा रहा है कि दिल का दौरा पड़ने की वजह से उनका निधन हो गया है। आज यानी कि शनिवार की सुबह उन्हें दिल्ली के एस्कॉर्ट्स अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां दोपहर साढ़े तीन बजे, लगभग साढ़े तीन बजे का समय बताया जा रहा है, जहां उन्होंने अंतिम सांस ली है। अगर उनके जन्म की बात करें तो उनके जन्म पंजाब के कपूरथला में हुआ था, जो 31 मार्च उन्नीस को, 1938 को इनका जन्म हुआ था। इक्यासी साल की थी Sheila Dixit. Sheila Dixit दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे से दिसंबर 2013 तक दिल्ली के तीन बार मुख्यमंत्री रहीं और महिला नेत्री में एक सशक्त नेत्री के तहत इनको देखा जाता था। महिलाओं का नेतृत्व एक तरीके से अगर देखा जाए तो वो इनके हाथों में दिल्ली ने बहुत ही बेहतरीन काम किया था, ऐसा वहां के लोग भी कहते हैं। मुख्यमंत्री रहने के बाद भी Sheila Dixit जो हैं केरल की राज्यपाल भी रह चुकी हैं। अगर वर्तमान समय की बात करें तो दिल्ली प्रदेश कांग्रेस की अध्यक्ष थी वो और लंबे समय से बीमार चल रही थी। इक्यासी साल की उम्र में उनका आज यानी कि शनिवार को निधन हो गया है। इक्यासी साल की Sheila Dixit लंबे समय से बीमार थी। फिलहाल कांग्रेस की माने तो कांग्रेस ने उन्हें एक बड़ी जिम्मेदारी दी थी और कांग्रेस ने उन्हें दिल्ली प्रदेश का अध्यक्ष नियुक्त किया था। पंद्रह साल तक राजधानी में मुख्यमंत्री रही Sheila Dixit का दिल्ली के एस्कॉर्ट अस्पताल में इलाज चला और आज अचानक दिल का दौरा पड़ने की वजह से उनको भर्ती कराया गया था और वहां पर उन्होंने अंतिम सांसें ली हैं। बताया जा रहा है कि लगभग साढ़े तीन बजे का वो समय है जब उन्होंने अंतिम सांसें ली हैं। और कुछ दिन पहले आपको बता दें कि Sheila Dixit काफी सक्रिय नजर आई थी, राजनीति में काफी एक्टिव दिख रही थी। लोकसभा चुनाव को लेकर भी वो प्रत्याशी रही कांग्रेस की तरफ से और जब एग्जिट पोल आ रहे थे तो ये बताया जा रहा था कि दिल्ली की जो सात सीटें हैं उनमें बीजेपी छह पर जीत हासिल कर रही है और एक सीट जो कांग्रेस के खाते में एग्जिट पोल में दिखाया जा रहा था और वो सीट थी Sheila Dixit की। उनके इस तरीके से नेतृत्व था कि लोग उनके नेतृत्व को सराहते थे। हालांकि काफी उम्र हो गई थी और अब तबीयत उनका साथ नहीं दे रही थी और इस वजह से आज अगर उनको दिल का दौरा पड़ा और आज साढ़े तीन बजे उन्होंने अंतिम सांसें ली है। अगर कांग्रेस की बात करें तो बड़ी जिम्मेदारी देते हुए कांग्रेस ने इस तरीके से दिल्ली की कमान दी थी और फिर दिल्ली में रहते हुए नए जिला अध्यक्षों की नियुक्ति भी उन्होंने की थी। लेकिन आज उनके निधन से पूरा देश में शोक है, क्योंकि एक देश ने एक सशक्त महिला महिला नेत्री को खोया है, या यूं कहें कि एक बेहतरीन नेता को खोया है, जो राज्यपाल भी रही, जो दिल्ली जैसे जिस तरीके से राजधानी है देश के, उसकी मुख्यमंत्री रही, वो भी लगातार तीन तीन बार तक उन्होंने बागडोर संभाली। आपको हमने ब्रेकिंग न्यूज बताई, जिस तरीके से ताजा खबर कह लें या फिर ब्रेकिंग न्यूज कह लें, ये Sheila Dixit को लेकर बड़ी खबर आई, जहां उनके निधन की खबर है। आपको बता दें कि इस तरीके से उनका निधन हुआ है। फिलहाल आप देख रहे हैं हमें NEWSONE11 और इस तरीके से ऐसी ही तमाम बड़ी खबरें हम आप तक पहुंचाते रहते हैं और इसलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe कर सकते हैं। इससे अलावा आप हमें फेसबुक पर भी Like कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।